नमस्कार दोस्तों एक बार फिर मैं आपका अपने मैच चैनल DRS मैच पर स्वागत करता हूँ UPTET का ये फिफ्थ लेक्चर है जिसमें हम 2011-17 के चैप्टर वाइस कोशन का सुलूशन कर रहे हैं ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर देखिए जैसे ये कोशन दिया है कि वह संख्या ज्याद करिए जिससे 134, 169 और 184 को भाग देने पर सेशफल 9 बचे ठीक तो आप देखिए क्या है एक नमबर होगा जो 134, 169 और 184 को इन तीनों नमबरों को उस नमबर से डिवाइड करना है इसका मतलब आप समझ लेजे क्या होगा कि वो नमबर इन तीनों से छोटा है वो नमबर इन तीनों से क्या होगा छोटा होगा तभी न इनको भाग देगा तभी न इनको काटेगा और नमबरों से छोटा नमबर क्या होता है सदयव महत्तम समापुवर्थ ऐसा है जो कि इनको या इनको भाग देने पर शेस्फल नव बचे ठीक तो जिससे भाग देना है यानि जो डिवाइड करेगा वो इनसे छोटा है तो इसका मतलब आपको महत्तम समापड निकालना है आगे देखे क्या है ये बोल रहे हैं कि किसी को भी भाग देने पर एक ही शेस्फल बचे किया 125 इस दर से 9 माइनस किया 150 इदर से 9 माइनस किया 175 अब आपको ये 125, 150 और 175 का महत्तम समापड लेना है तो महत्तम समापड निकालने के लिए हमने आपको तरीका बताया है पिछले वीडियो में जो कि जिसमें हम LCMHCF का ही डिस्केशन करते आ रहे हैं कि आपको क्या करना पहले दोनों नमबरों का अंतर ले लो 25 बाद के दोनों नमबरों का अंतर ले लो 25 दोनों अंतर बराबर आ रहे हैं अब आप ये देखो ये जो भी 25 है क्या अगर इस नमबर से तीनों डिवाइड हो जा रहे हैं तो यही महत्तम समापड निक हो गया आप भाग दोगे शेषफल नौ बचेगा शेषफल क्या आएगा नौ आएगा अगर ये 25 से नहीं करते तो हम इनका गुड़न खंड करते और फिर आगे ले जाते तो आप एक चीज याद रखिए कि तीन या तीन से ज्यादा नंबर जितने भी नंबर से अगर सब में एक ही ऀशेषफल आरहा है जो भी शेषफल आरहा है नंबर में से वह शेषफल म माईनस कर लो माईनस करने के बाद जो नंबर सा रहे है उनका आप महत्थम समापोर्त निकाल लो वही आपका अंसर होगा एक कोशन इस तरक आएगा एक यहुग है। इस अंख्या ज़्या descriptive कर कि ज सेशफल 11 और 15 चाहिए तो आपको क्या करना है पहले नंबर लेको 2934-11 तो आपको नंबर मिल जाएगा कितना 2923 फिर आपका दूसरा नंबर है 3254-15 यह वैल्यू आ जाएगी 3239 ठीक है अभी इन दोनों का महत्तम निकालना है दो ही नंबर है तो भागविती से निकालिए बड 2923 जैसे ही आपने इसको 2923 के माइनस करिए यहाँ पर वेल्यू 6 आ गई यहाँ पर एक आ गई 12 में से 9 गया 3 316 हो गया अभी फिर इससे आप क्या करो 2923 को डिवाइड करो अभी कितना बार जाएगा देखिए आप 3927 होता है तो लगबग 9 जाएगा तो 954-5-9-1-9-14-4-1- 2927-28, 2844 हो गया जैसे माइनस के आपने 79, 30-49 और इदर कितना आ जाएगा 11-11 में से 40-7 बादी कट गया और यह आ जाएगा 316 अभी देखो 74-28 तो 49-36-6-3-4-28-3-31 यह कैंसिल हो गया 79 ने डिवाइड कर दिया तो वो सबसे बड़ी संख्या कितनी होगी 79 है जिससे इसको डिवाइड करेंगे तो 11 और इसको डिवाइड करेंगे तो 15-6 फाल आएगा ठीक है देखें यह कोशन दिया है कि वो आप बड़ी से बड़ी संख्या ग्यान करो जिससे इस 545-86-969 को भाग देने पर समान सेशफल आता है देखें बड़ी से बड़ी संख्या जब भी पूछेगा इसका मतलब कि आपको महत्तम समापुवाद तक निकालना है अब इसके पहले दोनों कोशन में सेशफल दे देते थे कि 9 आएगा, 11 आएगा, 15 आएगा तो जो दिया रहता था हम उसको माइनस करके उनका महत्तम समापुवाद निकाल लेते थे लेकिन यहाँ पर उन्होंने सिर्फ ये बोला है कि समान सेशफल आएगा मतलब कि कितना आएगा हमें वो उन्होंने बताया नहीं तो ऐसी स्थिति में आप क्या करोगे जो नंबर्स आपके पास हैं आप नंबरों का अंतर ले लो जैसे 863 में से 545 जब आप माइनस करो तो ये नंबर आप देखो कितना आजाएगा आपका 318 इस में से 969 में से 863 हाप माइनस करो तो ये वैल्यू आपको कितना मिल जाएगा 106 इन दोनों का अंतर लिखा इन दोनों का अभी फर्स्ट और लास्ट का भी अंतर ले लो इसका और इसका अंतर ले लो तो 979 में से 545 का आप अंतर निकालो तो ये वैल्यू आगे है 424 ये नमबर मिला ये नमबर मिला और ये नमबर मिला जब भी समान सेस्वल का कोशन आएगा तो ये करना है दिये गए नमबरों का अंतर ले लो पहले दोनों का इन दोनों का फर्स्ट और लास्ट का अब इन तीनों नंबर्स का आप महत्तम समापवर्थ निकाल दो तो आप देखो 318, 424, 106 है इनका महत्तम समापवर्थ निकालना है तो जरा देखो कैसे आप निकाल सकते हो अभी आप देखो इन ही तीनों का महत्तम समापवर्थ निकालना है तो आप देखो हमने बोला है कि जब दो से ज़्यादा नंबर हो तो महत्तम समापवर्त कैसे निकालें कि दोनों का आंतर ले लो तो इसका इसका आंतर आ गया 106 और इसका और इसका आंतर आ गया कितना? 312 तो इन दोनों में छोटा नंबर कौन सा है? 106 तो पहला यह चीट करन कोई प्रॉब्लम नहीं, 106 से 318 भी कटेगा, 106, 318, 106 से 424 भी कट जाएगा, क्योंकि 4 गुना है, 106 से 3 कट जा रहा है, इसका मतलब महत्तम समापवर्थ हो गया 106, और आपका आंसर भी हो गया 106, अब जब आप 545 को, 106 से जब आप डिवाइड करोगे, तो आप देखो क्या कर सकते हूँ, 5 ताइम से इसको बार ले जा सकते हूँ, ठीक है, 5 बार ये हो जाएगा, 530 से इसका लाएगा 15, फिर आप जब 860 को להOT करोगे 106 तो फिर अभी आप क्या ले जा सकते हो 8 बार ले जा सकते हो तो 844 और 8CK 8 फिर से आपको मिलेगा 15 फिर जब आप 963 को जब आप 106 से डिवाइड करोगे तो आप 9 बार ले जा सकते हो 965 और 919 और यहाँ पर भी फिर आपको सॉरी यह 963 नहीं कितना है 969 है तो आप जब यहाँ पर भी आप देखोगे तो आपको 15, 15 और 15 ही सेश भलाता है तो यह तरीका है फिर से देख लो तीनों नंबर थे, तीनों में से 2amiento का 2 तो का 5 डिफेरेंस लियाVIS, तीन अंतर मिलगे पहले के पहला दूसरा पहला अंतर इन तीनों को महत्तमिनने का तरीका लो सब से 1 टलनेicate Danya Deme यह 2 जब से 3 इंटमभी हो जाएंगे पूर्ट से इस तीन तरह के question भी आ सकते हैं इसके लिए आप बिल्कुल ready रहें अब आप देखो question यह दे रखा है कि वह छोटी से छोटी संख्या ग्यान करो जिसको इससे पहले क्या था जिससे छोटी से छोटी की जगा था बड़ी से बड़ी जिसको आठ नौ बारा और पंदरा से भाग देने पर शेशफल एक आता है जब बड़ी से बड़ी संख्या आएगी तो महत्तम छोटी से छोटी संख्या पूछेगी ता लगुत्तम समापवर्ट पहला अंतर दूसरा वहाँ पर था जिससे भाग देने पर यहाँ पर आ रहा ह चिक तो लगुत्तम समापवर्ट निकालने का भाई एक भाग विदी है जिसमें हम क्या करते हैं कि नंबर से डिवाइड करना शुरू करते हैं और फिर देखते हैं क्या है जैसे दो से डिवाइड करेंगे तो दो चन्द बारा पंदरा रहेगा फिर यहां दो से लगुत्तम समापवर्ट हो गया तो पूरी तरह से कट जाएगा लेकिन हमको एक सेस्फल चाहिए तो इसलिए हमें जो नंबर चाहिए वो होगा 360 प्लस 1 यानि कि 361 तो हमारा आंसर हो गया 361 सेस्फल 360 इन सब से कट जाएगा एक सेस्फल लाना है तो एक इसमें जोड़ देना है अब देखे यह question दिया है फिर से क्योवा चोटी से चोटी संख्या ज्यान करो जिसको बारा पंदरा अठरा और इकिस से भाग देने पर सेस्फल करमसा साथ दस तेरा और सोला आता है तो फिर से वही चोटी से चोटी संख्या है इसका मतलब आपको लगुत्तम ही निकालना है पहले नंबर से आप लेको 12, 15, 18 और 21 सेस्फल जो उनका आना है माइनस करो माइनस साथ, माइनस 10, माइनस 13 और माइनस 16 तो आप देखोगे यह अंतर 5 आरा है के वल डिफरेंस कितना पांच आरा है ठीक है यह दूसरा टाइप का कोश्यन है जिसमें अलग-अलग रिमेंडर आएगा लेकिन जब आप नंबर और रिमेंडर का डिफरेंस देखोगे तो वह डिफरेंस आपको सेन मिल रहा है पांच आरा अभी आपको क्या करना है कि पहले आप 12, 15, 18 और 21 का लिफरेंगे 12 होता है 2, 4, 12, 15 होता है 3, 15, 18 होता है 2, 3, 6, 18 और 21 होता है 3, 21 उनको सबसे प्राइम नंबर के टाम में तोड़ दो यह होता फैक्टराइजेशन मेंटर गुड़न खंडविदी अभी आपको क्या करना है कि दो यहां पर दो बार आया है और यहां पर एक तो गुड़े अब 3 पर आजाओ 3 एक बार है एक बार है यहां दो बार है तो तीन गुड़े तीन दो बार लिख लो तीन भी हो गया अब आया पांच एक बार साथ एक बार सबी को गुड़ा कर लो 2, 2, 4, 3, 12, 5, 60, 180 और 180 गुड़े 7 18 सत्य कितना होगा 126 और 0 1260 ये वो नंबर है जो इन तीनों का लगुत्तम है ठीक है और लगुत्तम है तो ये इन चारों नंबरों से कट जाएगा हमें क्या करना है भाग देने पर अलग-अलग शेश्पल जाहिए डिफरेंस 5 आ रहा है सभी का तो आपको क्या करना है ये 1260 में से 5 माइनस कर दो तो 1255 वो नंबर है जिसको जब आप 12 से डिवाइड करोगे तो 7 15 से डिवाइड करोगे तो 10 18 से डिवाइड करें 13 21 से डिवाइड करेंगे तो 16 रिमेंडर बचेगा जो तो इस तरह के question भी आपका जो लगुत्तम समापवरत है और महत्म समापवरत से आपसे पूछा जाएकर जिसे यह question दिया है अनुपात के उपर है, कि दो संख्याओं का अनुपात, तीन अनुपाते चार है, अगर उनका महत्तम समापोर्ट पंद्रा है, तो वो संख्या घ्याण करें, ठीक है, दो नंबर्स हैं, जिनका अनुपात तीन और चार के अनुपात में है, उनका महत्तम समापोर्ट दिया हु तो नमबर क्या होंगे? पहला नमबर N into A पहला नमबर होगा, N into B दूसरा नमबर होगा, यानि अनुपात गुड़े महत्तम समापवर्थ संख्या होगी, ठीक? उसके हिसाब से इसको देखिए, अनुपात है 3 अनुपाते 4 और महत्तम समापवर्थ कितना दे रखा है आपका? पंद्रा, तो पहला नमबर क्या हो जाएगा? तीन गुड़े पंद्रा, आप इसको क्या करोगे? 3 into 15, तो पहला 45 हो गया, और दूसरे में 15 का गुड़ा करोगे तो 60 हो गया, तो ऐसे दोनों नमबर क्या होगे? 45 and 60, 45 और 60 हो गया, नमबर आप डिरेक्ली निकाल लेंगे, असानी से, कई-कई बार आप से पूछ लेगा उनका लगुत्तम समापवर्थ बताइए, तो आप जानते हो कि लगुत्तम समापवर्थ और महत्तम समापवर्थ इनका बुड़नफल होता है, फर्स्ट नमबर इन्टू सेकेंड नमबर, तो पहला नमबर क्या? 45, दूसरा क् कितना? 15, बुड़े क्या आजाएगा? लगुत्तम समापवर्थ होगा, तो 15, 4 को 60, और 45, 4 को 360, तो लगुत्तम समापवर्थ कितना हो गया? 360, 360, 360, तो आप दोनों चीजे निकाल सकते हो, 45 दूना 90, 90 दूना 180, 360 नहीं, 180, ठीक है? तो आप क्या कर सकते हो? नम संख्याओं क को बता सकते हो, लगुत्तम समापवर्थ भी निकाल सकते हो, ठीक है? यहीं से आप और एक चीज देख लो, कि LCM into HCF बराबर हो गया, NA into NB, यही हुआ, नमबर्स का गुड़नफल और उनका लगुत्तम और महत्तम का गुड़नफल बराबर होता है, HCF, highest common fact N क्या है? वो महत हम समापवर्थ है, तो देखो, N से N cancel हो जाएगा, तो आपको मिल गया, LCM is equal to N, N का मतलब HCF into first ratio term, first ratio term into second ratio term, ठीक है? यहा इसी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, HCF into ratio terms is equal to LCM, मतलब कि सिधा सिधा कि लगुत्तम समापवर्थ पे बराबर महत्तम समापवर्थ गुड़े अनुपार्थ या अनुपार्थिक पर, चीक है? अब यहां से आप देख लीजे, जब भी ऐसा question आएगा, तो आप directly निकाल सकते हो, अब जैसे मा लेजे, यही ratio वो change कर दे, बदल दे, चीक? आपको क महत्तम समापवर्थ है 9, तो उनका लगुत्तम समापवर्थ क्या होगा? तो आप directly लिखोगे कि लगुत्तम समापवर्थ बराबर महत्तम समापवर्थ गुड़े रेशियो पन, तो चार गुड़े पांच, तो पांच नुपार्च नुपा, यह कितना हो जाएगा? 9.45 चो को 180, तो इस तरह से आपका यांसर आजाएगा? एक यह कोश्चन देखिए कि दो संख्याओं का योगफल 216 है, महत्तम समापवर्थ 27 है, ऐसी कुल कितनी संख्याओं के योग यानि की पेर, ऐसे कुल संख्याओं के कितनी जोड़े हैं, ऐसी दो-दो संख्याओं के कितनी प अत्तम समापवर्थ कितना दे रखा है? 27 दे रखा है, तो जो भी नंबर होगा, वो 27 का गुड़न फल होगा, तो हमने बोला क्या कि 27A और दूसरा 27B हो सकता है, ठिक, पहला नंबर 27A दूसरा 27B हो सकता है, आगे देखिए, संख्याओं का योग फल 216 है, तो इसका कहने का म 216 पटा 27, ठिक, तो A प्लस B is equal to कितना हो जाएगा, देखो आप, 27, 28, तो ये आगया 8, तो भाईया, दो ऐसे संख्याओं जिनका योग फल 8 हो, ठिक है, अब योग फल 8 का मतलब क्या हो सकता है, 8 को मैं लिख सकता हूँ, एक प्लस 7, दूसरा क्या लिख सकता हूँ, दो और चे, तीसरा क्या लिख सकता हूँ, तीन और पांच, अगला क्या लिख सकता हूँ, चार और चार और उसी से फिर उल्टा हो जाएगा, यही चार पेर पॉसिबल है, इसमें से दो, छे और चार और चार ये संभव नहीं है, क्योंकि ये इनके बीच में देखो दो कॉमन है, यानि कि दो और कॉमन आजाएगा, बही जब महत्ताम सुमापट निकालते हैं, तो उसमें क्या करते हैं, कि जो नेरेस्ट वेल्यू है, जो लास्ट वेल्यू है, जो नहीं कट रही है, उसी को लेते हैं, तो दो और च्छा में से हम इसको दो कॉमन ले लेंगे, तो ये एक और तीन हो जायेगा, चार चार बराबर हैं, तो चार पामन हो जायेगा, तो ये दोनों तो नहीं संबहँ हैं, बच्चे का केवल एक साथ और तीन पांच, तो ऐसे खुल दो पेर ही पोसिबल है, एक और साथ और दूसरा तीन और पांच, तो नंबर क्या होंगे, 27 गुड़े एक और 27 गुड़े 7 दूसरा पेयर क्या पॉसिबल होगा 27 गुड़े 3 और 27 गुड़े 5 या तो ये संख्याओं का यूग्म होगा या फिर ये संख्याओं का पेयर होगा यही दो पेयर ऐसे हैं जो जोड़ने पर 216 मिलेंगे और दोनों के बीच में LCA महत्म समापर 27 होगा अगर आप इस दो और पूलेते तो ये 27 गुड़े 2 होता अगला 27 गुड़े 6 होता तो 27 दूना 54 और 6 को भी मैं 2 गुड़े 3 लिख सकता था तो 27 तो यहाँ पर महत्म समापर 54 आ जाता जबकि 27 आना चाहिए ठीक है ना तो इस वज़र से ये नहीं हो सकते तो ये नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता केवल 1,7 और 3,5 तो केवल 2 पेर हो सकते हैं तो option B सही होगा इस तरह के questions आप से exam में पूचे जा सकते हैं ठीक है जिसके लिए आपको तयार रहना है अब आपको इस तरह के questions का सिर्फ practice करना है ठीक है आपको YouTube पर DRS Math सर्च करना है हमारा profile picture जैसे ही आप टच करो प्लेलिस्ट का option मिलेगा वहाँ पर chapter wise वीडियोज मिलेंगे आपको सारे chapter मिल जाएंगे जो सभी एकजाम्स में पूचे जाते हैं ठीक है वहाँ से आप सारे वीडियोज एक एक करके chapter wise देख सकते हैं खुद भी देखिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए बस यही आप से निवे दन है थैंक्यो सो मच फिर मिलते हैं अगले वीडियो में